यह सब होता द्वार अभी तो आप लोग दिन में यहां आए हैं और यह जब रात में यह राइट के बीच में यह दूबा हुआ रंगी राइट के बीच में कलर्स के बीच में इन रिच इन कलर बहुत ही ब्यूटिफुल लगता है और आप तभी भी आए आपके यह फ्री है यहां टिकट नहीं लगता है यहां कोई भी आपके यह बहुत अच्छी जगहा है कालनी के बहुत अच्छी जगहा है बच्चों को लेगा यह मुजिक हलकी अवाज में एक समय था जब बिहार गौरवांगी महसुस करता था आज बिहार की एजुकेशन सिस्टम करप्त हो चुकी है सोचना तो सिर्फ सरकार को नहीं चाहिए हम सभी लोगों को चाहिए जोकि यह ऐसा चीज है एजुकेशन जिसके बिना कोई भी आगे नहीं बढ़ता है एजुकेशन का मतलब यह नहीं होता है कि आप किताब जो पढ़ रहे हैं और उस एजुकेशन को हम लोगों को बिहार के लिए फिर से बहाल करने की जरूरत है यह मेरी तरफ से आप लोगों के लिए एक रिक्वेश्ट है अगर आप सब मिलके करेंगे सरकार भी चाहेगी तो जरूर होगा पर देखे कि क्या होता है जिस तरह से वो तो पॉलिटिक्स की बात हो गई लेकिन और एक चीज़ यहां पर आप साफ सफाई देख रहे हैं सबिता द्वार में यहां कन्वेंशन सेंटर जो इसकी पीछे है या बुद्धा इस्मिति पार्ट जो एक्जिविशन रोड में है इस तरीके के कुछ स्टूप और कुछ जगा कुछ पार यहां पर हैं और इनकी साफ सफाई को देखके आप चमधी तुरह जाएंगे पहले के लोग पहले की एक भारना थी बिहार में कि बिहार में ऐसा नहीं है बिहार में साफ सफाई नहीं है लेकिन आज के दिन बिहार किसी से कम नहीं है और यही साफ सफाई अगर हमारी राजनिती में भी आ जाए तो मान के चलिए कि आने वाले दिन में फिर से बिहार वह कुछ हो सकता है सब कर दीजेगा दुसरों के साथ भी सेर करना मत बुलिए जितने भी गुरूप है ना कम से कम 10-10 गुरूप में आप भेजिए और की वियार को प्राउड फिल्प कराईए और बिहार को बहुत आगे ले जाईए जरी सुब कामना है आप सभी बिहारियों के सा स्पेसल पर वियार हाई बिहार जय बिहार जय हिन बिहार जय भारत